Good evening. Good morning. चलो जी, तो θαुना क्या चल रहा था, हमारा चल रहा था derivatives और derivatives में हम लोगोंने important questions जो थे important questions गोनी srry मैं बात कर रहा हूँ वो questions जो नए है वो complete किया आज जो topics होने वाला है उसका नाम है interest rate risk management derivatives में total 8 questions नए थे interest rate risk management में तीन ही question है वो भी नए नहीं है it means अगर आपका concepts अच्छा रहा होगा तो आपने एक question को छोड़के बाकी दो question exam में आसानी से बना लिया होगा वो मैं discuss करूँगा क्या है अच्छा अब एक बात है कि कुछ बच्चों का ये कहना है कि सर आपकी regular class की मैं बात कर रहा हूँ regular class की कि मेरी जो regular class है उसमें number of questions बड़े सारे हैं और इतने सारे questions है तो exam से पहले अगर हमको revision करना है तो इतने सारे questions तो revise हो ही नहीं पाएगे असंबह बात है तो हमें एक list देती चीए वो important है वो exam में आएगे questions से सारे concepts cover हो जाने चाहिए अगर हम उतने questions कर ले तो हमारे सारे concepts cover हो जाए कास आप ऐसी list दे पाए और वो list मैंने बना लिया है कुछ बच्चों को मिल भी चुका होगा पर बहुत सारे बच्चे telegram channel में तो है नहीं है मेरे इसलिए मैं यहाँ announcement कर रहा हूँ मैं description में दे रहा हूँ वो questions उनको करके आपके सारे concepts cover हो जाएगे हर chapter की questions मैंने डाल दिया सिर्फ बात कि जिन्होंने मुझसे class लिया है जिनके पास मेरी books है और regular course की उसी मेंसे मैंने selected question आपको दे रखा उतने ही करोगे that's it सर पर आप से जिन्होंने class नहीं लिया है वो कैसे करें उनके लिए कोई important question तो भई मेरे पस तो option नहीं हाँ मैं यह कर सकता हूँ कि अपने book को की link आपको दे दूँ PDF और वो important question की list दे दूँ नीचे description में तो भाई फिर आप देख लीजिए अपने हिसाब से अप manage कर लीजिएगा पर जिन बच्चों को मेरे पार के मेरी classes से उन लोगों के लिए important important question की list है प्लीज उसे आप देख लीजिए उसे download कर लीजिए वो आपके लिए काम हैगा ठीक है जी तो चले यसर आज क्या बात करेंगे आज बात करेंगे हम interest rate risk management का और यह question है और इस question में ऐसी कोई खास बात नहीं है कि यह question आप से हो ही नहीं सकता यह question hundred percent आप से होगा चाहे आपने class मुझसे किया हो चाहे नहीं किया हो question बड़ा असान था करवाने का उद्देश क्या है इस question को तो करवाने का उद्देश सिर्फ यह question तो वैसे भी मैं नहीं करवाता अगर मैं देखा जाए तो दो ही question पर इसके बाद question है जिसमें I.C. AI ने गल्ती कर रखा है इसलिए मैं यह question आपको करवा रहा हूं कि ठीक है तो देखें यस कब आया है यह November 2020 और यह old syllabus में आया हुआ है आठ नंबर का question सर आठ नंबर का swap का question इंट्रेट में से swap का question क्या बोलता है कोशन एक बार देखें क्या यस पूल रहा है आई बी एक इंडियन फर्म है ठीक है और उसकी subsidiary कहा है जापान में सर इंडिया और मेरी subsidiary जापान में जापान में कौन सी करणशी चलती है यह ठीक है ऐसी कोई जापनी जैपनीज कंपनी है जैकी और उसकी subsidiary हमारे यह है इंडिया में ठीक है कोई दिक्कत नहीं आइस है एंड फिच द फाल एंटर्स रहां है यह एक और कौन सी कंपनी एंडियन में जैपनी कंपनी और यह कंपनी भाई रों है dagir को dit विंद्धियन रुपीस हमको तो मिली सकता है हमको तो प्लों मिली सकता है फ्लोट इंडेट आज अहलीट Sum 0.5 पर फ्लोटींग प्लस 0.5 हमको मिलेगा PLR बोलता हो इतना लबा नाम ठीक नहीं PLR प्लस 0.5% पर जैकी को मिलेगा PLR प्लस 0.2.5% हो नहीं था क्योंकि हमारे यहां का लोन बाहर की कंपनी तो थोड़ी सस्थे में देगे हमको ज़्यादा सस्ते में देंगे न तो अर वैसे भी हमारी हो सकता क्रेडिट ट्रेटिंग अच्छी है तो हम लोगों को फायदा है अगर हम रुपिया में उधार ले तो साहब हमको फायदा है हमें तो 0.5 पे मिलेगा उसको ज़्यादा अच्छा जैपनीज येन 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 तो हमें यहां नहीं मिलेगा वहाँ से लेना पड़ेगा अगर वहां से एक रियन लेते तो हमें 2% में मिलेगा लेकिन येन उधार लेगे वह यहां तक ज़्यादा पहले टेक्निकल लैग्वेज यूज़ नहीं करूंगा कि this is absolute advantage या comparative advantage बोलूँगा तो मेरे ख्याल से उन लोगों को तो समझ में आ जाएगा जिन्होंने class किया वो पर हो सकता भूल गया हो absolute और comparative तो दिक्कत ना हो जाए इसलिए अभी तक मैंने question read किया अब आगे देखते क्या लिखा बुले जैकी है वो भी उसको रुपिया का लोन चाहिए ओहो जैकी को क्या चाहिए रुपिया उसकी subsidiary है ना इंडिया में तो बुले मुझको रुपिया उधार लेना है अच्छा और सहाब आपको रुपिया उधार लेना है तो आपको इस rate प और आई बी क्या उधार लेना चाहता है वह यह उधार लेना चाहता आई बी यह उसको इस rate पर मिल जाएगा तो ठीक है या अब क्या किया जा सकता है अब ध्यान से समझना मेरी बात में जो बोलने जा रहा हूं। मैं बहुत ज्यादा डیटेल मännें जाओंगा बस काम की बात मैं हूं जैकी मैं बोल रहा हूं सुनो ना भी मेरी help कर सकते हो कि बोले किस टाइप की मदद बोले सुनो मुझको रुपिया उधार लेना है तो सर जी मुझको जो है ना बड़ा भारी रेट है तो पॉइंट फाइप परशन फ्लोटिंग प्लस पीलर प्लस 2.5 और आपको तो पॉइंट फाइप में मिल रहा है ना तो प आपको 2.5 में मिल रहा है और मैं अगर ले लूँ तो मुझे तो 0.5 में मिल जाएगा तो चलो मैं ही ले देता हूँ आपके लिए क्या फर्क पड़ा है तो इस वज़ा से फाइदा हो जाएगा और कितने परशन का फाइदा हो जाएगा इस वज़ा से बोले 2 परशन का आपके लिए मैं ऐसा कर सकता हूं में भी लोन ले देता हूं और कितने पर बुले जो आपको दो पर्शंट पर है वह मैं 2.5 पर्शंट पर आपके लिए लेता हूं ठीक है तो बोले जो 2 पर्शंट है वह मैं 2.25 पर आपके लिए लेकर आपको दे दूगा ठीक है तो इस चक्कर में यहां इसका लॉस है और कितने का लॉस है 0.25 पर्शंट का तो जैकी बोलता सुनो तो भी चिंदा की बात नहीं है तो भी हमारा फायदा दिख रहा है ना 1.75 पर्शंट का फायदा दिख रहा है क्यों चिंदा कर रहा है 1.75 पर्शंट का फायदा दिख रहा है और आपको लॉस है उसको भी एंजिस्ट करने और फिर बोले अगर मैं इसको छोड़ता हूँ अभी छोड़ो ये बात मैं आपको सीधी साधी बात बोलता हूँ बात खतम करते इट मेंस रिविजन चल रहा है तो रिविजन जैसे कर ओ सौरी ये किया हुआ है आपका तो मैं वैसे ही करवाता हूना जैकी किस हिसाब से चाहता है रुपीज जो मैंने पढ़वा रखा है ना वो बात करूँ IB फायदे में है किस में? floating rate में हाँ बोलू हाँ सर कितने फायदे में है it means IB limited को Jackie limited की अपिक्छा benefit है advantage है कितने percentage का advantage है 2% का किस में? floating floating क्या होता? fix क्या होता? ये तो बताना नहीं पड़ेगा और IB limited को ही advantage में है और किस में advantage में है? fix में भी advantage में भी और fix में कितना advantage में है? 0.25% इसको बलते है absolute advantage ठीक है it means सहाब IB limited आपका credit rating बहुत अच्छा है आप दोनों ही rate में फायदे में है आपको absolute advantage है floating में भी आपको absolute advantage में है fix में भी लेकिन इन दोनों के विसे में सोचे कि इन दोनों में से किस में ज़्यादा advantage में है? बात समझना मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं कहता हूँ इन दोनों का comparison कर लेजिए और किस में comparative advantage जाता है? this is important और सर इसको comparative advantage floating में जाता है fix क्या picture फिर से ये language आपको लिखना पड़ेगा सर ये language आपको लिखना पड़ेगा इसलिए मैं ये language यूज़ कर रहा हूँ और जिन्होंने पढ़ रखा उनको दिक्कत नहीं होगी सुने में जो पहली बार अगर ये सीधा देख रहे होगे तो भई ये भगवा नहीं मले तो ध्यान से समझो अगर मैं बोलू कि सहब IB Limited has IB Limited has absolute advantage in floating rate as well as fix rate but it has comparative advantage in floating rate बात समझ में आरे अगर इन दोनों का comparison करो तो comparative advantage है किस में floating में hence IB Limited should borrow IB Limited should borrow at floating rate floating rate भी borrow करना चाहिए न भई जिसमें फायदर्स पर borrow करो तो IB Limited को floating rate पर borrow करना चाहिए लेकिन वो करेगा उल्टा उल्टा ही करेगा तभी तो swipe होगा और यहां क्या लिखा IB Limited borrow Japanese yen at fixed rate जबकि इसको किस पर borrow करना चाहिए floating it means जिसमें advantage है वो उसमें borrow नहीं करेगा opposite borrow करेगा detail आप lecture देख ले तो फिर हम क्या करेंगे बस अब हम उसको बता देंगे ये story लिखना पड़ेगा जो लिख रहते इसके बाद क्या होगा sir इसके बाद without swap कितना है check कर लो without swap rate of interest इस पर borrow करना चाहते थे मतलब sir BPLR plus 2.5 plus 2 इन दोनों को जोड़ दो तो जोड़ने पे कितना आ रहा है जोडने पे आ रहा सरफ BPLR plus 4.5 पर एक किसकी बात करो मैं without swap अगर swap नहीं करते जो जो चाहता वो बॉरो करता तो तो भाई कितना total cost कितना पढ़ रहा था PLR plus 4.5 पर्शन लेकिन आप अगर swap करते हैं साव विट स्वैप तो फिर जो जो चाहता है उसके opposite मतलब यहां क्या हो जाता BPLR plus 0.5 पर्शन plus 2.25 पर्शन तो सर 2.25 प्लस 0.5 तो सर यह हो जाता BPLR plus 2.75 पर्शन अगर swap कर रहा है तो total cost यह पढ़ आगर swap नहीं कर रहे तो total cost यह पढ़ आगर तो क्या करे इसमें से देख ले थे कितने का फायदा हो सकता तो इस वन और दिस टू तो 4.5 माइनस 2.75 तो फायदा कितने का हो रहा है सर 1.75 पर्शन का टोटल फायदा उसमें से कमिशन कितना चला जाएगा financial institute को 0.25 पर्शन का फ्रॉफिट तो भाई ऑन एंवरेश कमिशन काटने के बाद 1.75 पर्शन का प्रॉफिट है 1.75 इसमें से कुछ प्रॉफिट यहां चला जाएगा कुछ प्रॉफिट यहां चला जाएगा suppose आदा आदा तो 0.75 पर्शन का प्रॉफिट यहां हो जाएगा और 0.75 पर्शन का प्रॉफिट यहां हो जाएगा इस तरह से स्वइब डिजाइन के जाएंगा सरक्याउए तो समझ ही में नहीं आए तो मेरे पास एक ही जा रहा है कि मैं डिस्क्रिप्शन में १ृट्पर्ण में एक लिंक देता है। सबस्में करें औस अचला हो को शसे हुआ एक एक रखला की आपका आूसे जाकर ठीक है कि का तो इसका इफेक्टिव कॉस्ट कितना पढ़ा एफेक्टिव कॉश्ट क्या पड़ा होगा जो आ रहा इसमें से 0.75 माइनस कर दीजिए इसमें से 0.75 माइनस कर दीजिए अगर इसमें से 0.75 माइनस करूगे तो क्या पड़ेगा bplr plus 1.75 बचे और न 2.5 –1.75 effective cost और इसका 2-1.25 पर that's it क्या ये question नया था बलो नहीं क्या ये आप आसानी से कर लिए थे यस बिलुकुल इस लिए इस question में कुछ था ये नहीं इन्होंने भी कर रखा है कहां है sir question ये ही है इसमें भी उन्होंने absolute advantage comparative advantage ये समझाये ये आपको लिखना पड़ेगा sir सिर्फ आपका calculator चलाने से कुछ नहीं होगा ये लिखना पड़ेगा फिर प्रेजेंटेशन ऐसा है हमारा presentation कुछ और होता था हम लिखते टोटल कॉस्ट विदाउट स्वैप टोटल कॉस्ट विथ स्वैप उन दोनों के बीच का difference माइनस इंटर मेंडियरी कमिशन ऐसा कुछ करते थे इनका प्रेजेंटेशन ऐसा फाइनल आंसर वही आ रहा है 1.25 परशन ने बीपी एल बीपी एला प्लस 1.75 पर तो प्रेजेंटेशन हमें ऐसा ही करना है कि अलग हो सकता है तो इन्होंने नोट भी लग रहा है सजेश्टेट है नोट भी लिख रहा है चाहो तो आप डिफरेंट मैनर में भी आप स्वैप का अरेंजमेंट कर सकते हो और आपको नंबर दिये जाएगी हाला कि देता नहीं होगा पता नहीं पर बहले नंबर दिया जाएगा सर्थ यह है कि आपका आंसर जो है फाइनल आं जोई नहीं सकता कि आपसे ना बने पर इतना है कि मैंने क्यों करवाए इस वज़ा से करवाए क्योंकि मुझे कोशिन डिसक। करवाना इसके बाद वहाए टीक देखो मैं बात कर रहा हूं इस question की ये question कब आया अब सुनना बिटे ध्यान से अब सुनोगे ये question आया May 2019 ये भी Old Sleevers में ही आया था May 2019 आठ नमबर का ये भी था और ये वाला question कब का था सर ये था November 2020 नया ये वाला जो किया आपने अब जब ये एक साल पहले का question है एक साल पहले का एक attempt पहले का question May 2020, November 2020 एक attempt पहले का question है भाई जबरदस्त गलती कर दिया था ICAI ने इस question में अब गलती क्या है जड़ा देखो बोले I am is an American firm having its subsidiary in Japan and J.I. a Japanese firm having its subsidiary in U.S. story में बता सकता हूं ज़रूरत नहीं है floating rate है यह थोड़ा सा misprint यहां प्रिंट यहां प्रिंट यहां प्रिंट लाइबर प्लस पॉइंट फाइबर और यह जैपनीज एन का fix rate है अब ध्यान से समझना में क्या बलना चाला हूं floating में कौन सी company को absolute advantage है no doubt I am I am absolute advantage in floating rate अब ध्यान से समझना है but it is floating rate कितना absolute advantage है तो दिख रहा है कितना दो परशन और fix में भी I am कोई advantage है कितने परशन का 0.25 परशन का सवाल यह है क्या यह absolute advantage है हाँ सर किस में इस में भी इस में भी floating में भी I am को फाइदा है fix में भी I am को फाइदा है पर दोनों का comparison करके बताओ कि किस में ज़्यादा है और कोई दिक्कत की बात नहीं कि floating में ज़्यादा है तो अगर मैं बोलू comparative advantage है और किस में comparative advantage है floating में तो मुझे आपकी सला दीजिए floating rate कि I am को किस rate पर उधार लेना चाहिए sir I am को उधार लेना चाहिए floating rate पर कोई बच्चा भी बता देगा कि floating rate पर उधार लेना चाहिए पर उधार किस पर ले रहा होगा fix पर तब उसके बाद हम swipe कर लेते हैं यही तो हमने पढ़ा है और I am borrow कर रहा है dollar किस rate पर floating rate पर band बजगी अप तो बस यही तो दिक्कत है सहाब हम कह रहे है कि I am को उधार लेना चाहिए floating पर और भाई साब वो I am उधार ले रहा है actual में floating पर कहां से करवा लोगे swap swap हो यह नहीं सकता impossible बात है जो floating पर उधार लेने के लिए बोल रहा है और हम बोल रहा है उसको सब्सक्राइब करेक्ट आंसर कोशन था और वह लॉजी कली सही था वो कोशन एक्क्यूरेट था उसको मुझे करवाने की जबरत पड़ दी नहीं चाहिए थी क्योंकि वह आप अल्रेड़ी आपको आता इस कोश्चन में जब यह एक्जाम में आया आट नचाने कितने फोन आए शाम्कोषसतर क्या है कोश्चन मतलब सरस्वेप कैसे पॉसेबल नहीं तो केल क हो गए हम क्या करें करो बोलता कैसे करें मैंने भी पढ़ा मैंने सब्सट्री सम्प्सिबल यह नहीं है स्थore आप कैसी बात कर आप करके riders आई सी एई ने सजिश्टेड में तो हद कर दिया उन्होंने क्या किया उन्होंने डिफरेंस नहीं का लिए छोड़ो ना एपसुलूट एडवांटिस अपने कुछ नहीं किया उन्होंने जो ज्यादा ज्यादा रेट दिख रहा है ज्यादा ज्यादा रेट यह ज्यादा ज्य गुआ दिया तो सरी यह आगये this plus this this is libor plus 6.5 कर दिया और हिन दोनों को जोड दिया तो सरी यह आगया लाइब और प्लस 4.5 और माइनस करके कितना आगया दो परसेंट और भूले ठीक है प्लस माइनस कर रहा है यह कोश्चन टोटली रॉंग गलती यहीं से हो गई है यहां होना था आई-एम विसेश्ट टू बोरो यहन एट फिक्स रेट होना यह लैंग्विश थे पर लैंग्विश यहां से गरबढ़ हुआ और यहां से गरबढ़ हुआ जब स्वैप ही नहीं हो सकता सिर्फ सब्दों का खेल है थोड़े से दो सब्दें यहां गरबढ़ किये अब आपको कोश्चन प्लीज अगर आपके पास हो और आप डाउट पुछने वाले कि सर कैसे करेंगे क्या करेंगे तो मुझसे मत पूछना यह गलत है कोश्चन ही गलत हो गया स्वैप पॉसीबल ही नहीं उन्होंने स्वैप करवा दिया सुरू में तो बहुत अच्छा कुछ-कुछ और बाद में इन्होंने बिल्कुल खराब काम कर दिया और उन्होंने सीधा स्वैप करके बैनेट इंटरस्ट बैनिफिट निकाली एक परशंट वो तो वैसी आ गया था पर एक परशंट लाना एक परशंट का फायदा निकालना कोई मुस्किल काम है क्या इन दोनों को कर में आप उलज मत जाना बस इस कोशन के लिए मैंने पिछला कोशन करवा है तो वो कॉंसिप्ट तो अल्रीडी हमारा हो जाता कोई दिकत नहीं पर फिर से बोलों इसका अगर डिटिल में कॉंसेप्ट करना है तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक चेक करो कि आपको डिट अब बात कर किस की करते सर तो सर अब बात करते हम लोग कोशन नमबर थ्री कोशन नमबर थ्री भी नया नहीं है इट में सर आप ये बोल सकते हो कि इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में कोई भी नया कोशन नहीं आया है जी सर दो साल से 2019 से किस नया कोशन एक भी नहीं ओरनाइट इंडेक्स स्वैप करके मैं कॉंसिप्ट्स करवाता हूं मतलब आप कहीं से जहां से भी करते होगे ओरनाइट इंडेक्स स्वैप उसी का कोश्चन था हाला कि वो जो कोश्चन है डेरिविट्व बैंक नाम से ही है आपके प्रैक्टिस मैनुवल में या इस्टडी म मिलेगा न जो कॉश्चन उस वो भी कॉश्चं डेरिविट्व बैंक के लिकोश्चन थोड़ा अलग है पिछले यह कॉश्चन यह कॉश्चन जादा अच्छा है यह कॉश्चन जादा ऐजी है आसान है और जो आपके शड़ी मठील में डला हुआ उना वो थोड़ा sommes இர इए क्या है व्ले डारिविटी बैंक एंट्र इंट्र इस एक बैंक है डारिविटी और स्वाप अरेंजमेंट कर रहा है किसके साथ कर रहा होगा स्वाप बैंक होगी कोई यह कोई पर्सन होगा जिसके सब स्वाप कर रहे हैं हम स्वाप बैंक लिए डेरी विटी बैंक और यह स्वाप बुले रिस्यू करेगा डेव क्या रिस्यू करेगा माइबॉर माइबॉर का मतलब फ्लोटी तो देगा क्या फिक्स्ट आगे क्या लिका हाँ Overnight Index Overnight का मतलब समस्त्य हो साहब Overnight Overnight मतलब हर दिन interest rate change होगा For a fixed payment on the principal The swap was entered into Monday 19th August The vast commence on run for a period of 7 days For a fixed payment on the principal ठीक, फिक्स रेट कितना आट बर्शन, फिक्स रेट है आट बर्शन, दा नीचर ओब इस स्वैप आरेंजमेंट नेट सिटलमेंट अमाउट संडे को हलेडे है, वर्क आउट करना है और तीन सो पैसेट दिन एक साल में पहली बात, स्वैप कितने दिन का है, साथ दिन का, हमें करना कुछ नहीं है भाई, इस प्लेन वनिला स्वैप, कुछ नहीं है, देना है फिक्स, मिलेगा फ्लोटी, यहां साथ दिन का एक साथ, यहां हर दिन का इंटरस निकालना पड़ेगा, का floating जो मिलेगा ना daily basis पर इंट्रस्ट निकलेगा और वह daily compounding होगा मैं आपको बताऊंगा कि daily कैसे compounded होता है देना क्या है fix कितना percent 8 percent और days के हिसाब से calculate होना है और कितने करोड का 10 करोड का तो सबसे पहले fix वाला amount निकाली जी कोई दिक्कत नहीं, दस करोड कैसे बनता है पता है। इंटू, दस करोड का आठ पर्षेंट इंटू सेवन डिवादेट बाई 365, तो सर यह आ गया, यह ले लों, यह किसके अबढ़ना किसे अब निकालना हूँगा है, फ्लोटिंग और यह और नेचर प्लेन वनिला स्वाप, जिस पे आफ फिक्स दोगे फ्लोटिंग लोगे प्लेन वनिला स्वाप बोलते हैं। अच्छा यह तो ओवर्नाइट इंडेक्स वाइब बोल रहा है ठीक है चल जाएगा दूसरा नेट चैटिलमें यह इंपोर्टन है हमें क्या फिक्स का इंटरेस्ट पता हो गया यह फ्लोटिंग का इंपोर्टन है मैं आपसे बोल रहा हूँ फ्लोटिंग में होता क्या है माइबोर में क्या होता ओवर्नाइट इंडेक्स वैप में पहले दस करोड का 8.15% एक दिन का निकलेगा तो यह आगा है अब जब सेकेंड एका निकलेगा न तो यह वाला इंटरेस्ट इसमें एड हो जाएगा और उस निकलेगा जब थर्ड एका निकलेगा न मतलब सर आप डेली कंपाउंडिंग की बात कर रहा है इंपॉर्टन्ट क्या है कैलकुलेशन और कैलकुलेशन में गरबड हो सकती है बार बार कैलकुलेटर चलाओगी इतना ज़्यादा न तो यार टाइम बहुत लगेगा सवाल ब उसको एम प्लस में डाल दो बता रहा हूं काम आएगा एम प्लस में डाल दिया यस अब एक काम करो इन्टू 8.15% डिवादेट बाई 360 एक दिन का और जो आया एम प्लस में डाल दो तो यह आगया 22329 यहां तक हो गया अब सुनो कुछ मत करना उसको MRC कर दो MRC MRC कर दिया त हो आपस सर यह वाला फिगर आगया फिर इन्टू 7.98 पर्षंर्ट डिवादेट 25icia 645 फिर M प्लस में करो तो सथ्यम अबर दो फिदम एम अर्सी करोगे टो यह वाला फिगर मिल गया इन्टू 7.9 फश्य हूं डिमाड़ेट 265 पिर Mической तो यह वाला मिल गया फिर MRC कर दो यह वाला figure मिल गया है into 8.12% divided by 365 M plus करोगे तो यह मिल गया MRC कर दोगी तो यह मिल गया अब सुनना ध्यान से क्योंकि यह Saturday संडे का तो Saturday को ही Saturday और संडे दो दिन का interest आप add करोगी और कौन सा वाला rate लेना Saturday वाला rate लेना compounding नहीं सिधा दो दिन का it means जो figure आया into 8.15% into 2 divided by 365 तो finally यह आजाएगा यह important है याद रखने वाली बात यह है ठीक है उसके मदब floating का जोड़ोगे तो यह आगा यह सब पिर add कर दो गया floating का 154206 यहां का गया 154206 तो देना कितना 153 आएगा कितना वान तो यह जादा आएगा तो यह जादा कितना आएगा 154206 माइनस 153425 153425 तो सर जादा कितना आएगा जादा आएगा रुपीस 781 this is net settlement amount derivative bank receive करेगा हाला कि उसने receive करेगा कि नहीं करेगा यह नहीं पूछा net settlement पूछा तो net settlement आगया 781 और उन्होंने वही काम किया होगा net settlement आगया 781 यह दिख रहा है आपको ठीक है ठीक है सर तो मुद्दे की बात खतम कर रहा है इंपोर्टन्ट क्या है इंपोर्टन्ट आज की क्लास में बताने के लिए बस इंपोर्टन्ट यह था कि एक कोश्चन आई सी ए आई ने गलत दे रखा था उसमें स्वाप पॉसीबल नहीं था उसके चक्कर में पूरा कॉंसेट्ट अपना हिला मत लेना कि जो चल रहा है थे जैसे उस कोश्चन को आख बंद कर दो इसकीप कर दो अगली बार देगा अगली बार क्या उसके जश्ट बाद वाले अटेम्ट में दिया तो उन्होंने सुधार कर दिया ऐसा भी नहीं कि वो गलत करते आपके साथ तो इंट्रेस्ट रिस्क मैनेजमेंट में देखा जाए बेसिकली तो एक भी कोश्चन नहीं है पर यह जो लाश्ट वाला कोश्चन था ना यह वाला लाश्ट वाला यह कहां डला हुआ एक्जाम में तो आया ही है और सुनों कौन से वाले एक्जाम में आया भाई नवंबर दोहजार इक्जिस आट नंबर का कॉश्चन नवंबर दोहजार इक्जिस कि यह 2020 हो सकता है इस बार की आजटीपि में भी डला हुआ है यह आट इपी का कॉश्चन है यार, एक्जाम लिखा हुआ है, यह एक्जाम नहीं है, यह RTP का कोश binds है, इत मीन्स क्या इस बार की RTP है? यस, और RTP Old और New एक ही है, तो यह RTP का कोश PCs है, तो प्लीज सर देखकर चले जाना, यह लास्ट वाला कोशन है, हलकी में मत लेना, प्लीज. और जिनको concepts में दिक्कत है कौन से वाले जो पहले दो कोशन करवाए उनका concept उनको समझ में नहीं आया है चिंता ना करें description में link share कर देता हूं तो description में क्या-क्या मिलेगा description में इसका PDF तो मिलेगा मिलेगा आपको प्लस इसके अलावा मैंने का old book एक अपना regular का link दे देता हूं और उसका important question दे देता हूं और इसके अलावा फिर आपको description में that's it important question के list मिल जाएगी हो जाएगा और इसका concept दे रहा हूं अगली class कौन से रहेगी 4x और 4x में number of questions थोड़े से new थोड़े से जाता है तीन question तो नहीं पर उस से जाता है तो कल मिलते हैं जिसमें 4x में discuss करूंगा ठीक है thank you so much bye bye